Varun Dhawan ने जीजी हदीद को किया किस, तो जिस पर जो है Trollers हैं जो वरुण पर भड़कते हुए नजर आए, इस बात को लेकर वरुण ने सफाई भी दी और इसके बाद अब जीजी हदीद का भी रिएक्शन सामने आ चुका है। वेल, जो लोग हेटर्स जो हैं यहाँ पर वरुण को ट्रोल कर रहे थे कि जीजी हदीद अनकंफर्टेबल महसूस कर रही थी, इस पर अब वरुण के बाद जीजी हदीद का भी रिएक्शन सामने आ चुका है। क्या कुछ कहा है जीजी हदीद ने, चलिए जानते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Fifafooz. वेल, जैसा कि हम सभी को पता है कि नीता मुकेश अंबानी ने कल्चरल सेंटर के लॉन्च के दौरान सभी को बुलाया और कई सारे बॉलीवुड के सेलिब्रिटी नजर आए, हॉलीवुड के नजर आए, बड़ी बड़ी मॉडल्स नजर आई। तो ऐसे में जीजी हदीद भी इंडिया आई और इस इवेंट का हिस्सा बनी, जिसके बाद हमने एक वीडियो देखा कि Varun Dhawan है जो डांस कर रहे होते हैं स्टेज पर और अचानक से जीजी हदीद को लेकर जाते हैं स्टेज पर, गोद में उठाते हैं और फिर किस भी करते हैं। जब ये वीडियो सामने आया तो Trollers हैं जो ट्रोल करने लग गए Varun Dhawan को कि छपरी पना दिखा दिया, ये कर दिया, लड़कियां कहीं भी आ, सही नहीं महसूस कर पाती हैं, कंफर्टेबल नहीं कर, फील कर पा रही थी जीजी। तो इस तरह के कमेंट्स आने शुरू हुए, जिसके बाद वरुण ने भी भाई सफाई दी कि बिना जीजी के मर्जी से कुछ भी नहीं हुआ है, तो आप लोग कुछ और वजह ढूंढे ट्रोल करने के लिए। अब इस पर जीजी हदीद का भी रिएक्शन सामने आ चुका है। जब ये सारी बातें हुई तो इसके बाद सोशल मीडिया पर जीजी ने वही वीडियो पोस्ट किया है जिसमें Varun Dhawan उन्हें उठाकर लेकर जा रहे हैं, किस करते हैं स्टेज पर। तो वो वीडियो को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा है, Varun Dhawan making my Bollywood dream comes true. और इसी के साथ ये देखिए, आप देख सकते हैं कि उन्होंने ये पोस्ट किया है और अब इससे साफ पता चल गया कि हेटर्स को कि भाई जीजी को दिक्कत नहीं थी तो फिर ये हेटर्स क्या कर रहे हैं। वेल, क्या कुछ कहना है इस पर आपको, आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। खैर, बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।